आज हम हार्ट फेलियर के बारे में आपसे जानकारी लेना चाहते हैं कि ये आखिर है क्या?
यदि हम हार्ट फेलियर की बात करें तो हार्ट जितना ब्लड एक मिनट में निकालना, पंप करना है, वो पंपिंग उतना नहीं हो पाता, हार्ट वीक हो जाता है। यदि हम लोग नॉर्मल इंडिविजुअल की बात करें तो हार्ट की पंपिंग ऐसे चल रही है और हार्ट फेलियर में हार्ट लगभग वीक हो गया है। यूजुअली इसका जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी है वो डिक्रीज हो जाता है, जिससे जितना ब्लड एक मिनट में निकलना चाहिए हार्ट से उसकी मात्रा घट जाती है, जिससे शरीर के अन्य हिस्सों में ब्लड सप्लाई घट जाता है और सारा सिम्टम उसी से रिलेटेड होता है। एक दूसरा तरह का हार्ट फेलियर भी होता है जिसमें हार्ट की वीक नहीं होता, हार्ट नॉर्मल पंपिंग करता है, उसके बावजूद हार्ट फेलियर का सिम्टम होता है। इसमें हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस अभी नहीं है, but heart failure with reduce ejection fraction या हार्ट का वीक हो जाना, ये ज़्यादा कॉमनली हम लोग देखते हैं। यूजुअली हम लोग जब देखते हैं तो इसमें हमारे पास सबसे यूजुअल सिम्टम होता है इंडिविजुअल का सांस फूलना। कोई मरीज अचानक से सांस फूलने लगे या जब हम लोग वॉक करें, एक्सरसाइज करें या कोई मेहनत का काम करें तो सांस लेने में दिक्कत होती है। बीमारी धीरे धीरे और आगे बढ़ता है तो इवन मरीज को अपना डेली एक्टिविटी, डेली रूटीन में भी सांस फूलने लगता है और जब लास्ट स्टेज में आ जाए तो मरीज को लेटे लेटे बैठे बैठे भी सांस में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ लोअर लिम्ब में सूजन होने लगता है, पाँव फूल जाता है। बहुत कॉमनली हम लोग देखते हैं कि दोनों पाँव में सूजन हो गया, सांस फूल रहा है, तो ये हार्ट फेलियर हो सकता है। इसे, इसके लिए ज़रूर अपने डॉक्टर से मिलें और वो इन्वेस्टिगेट करने के बाद आपको बताएंगे कि इसमें आगे का क्या उपाय है।
जैसे हार्ट फेलियर के लक्षणों के बारे में भी आपने बताया, क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं, तो उसके कारण भी कुछ हो सकते हैं?
हाँ, यदि हम लोग देखते हैं कि हार्ट फेलियर का कारण क्या है, यदि heart failure reduce ejection fraction की बात करें तो एक उसका मुख्य यूजुअल कॉमन कारण हार्ट अटैक होता है या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ होता है। इसमें हार्ट का कोई हिस्सा आर्टरी के ब्लॉक होने की वजह से डैमेज हो जाता है, जिससे हार्ट वीक हो जाता है। इसके अलावा कारण की बात करें तो इसमें मायोकार्डाइटिस या कोई हार्ट में इन्फेक्शंस होना बहुत कॉमन है, या इससे रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन हो या तो उसके वजह से भी हार्ट वीक होता है। और यूजुअली कई बार बिना कारण के जेनेटिक भी हो सकता है, इसे डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी यूजुअली बोलते हैं। बट अल्टीमेटली यदि हार्ट वीक हो गया तो सबका इलाज ऑलमोस्ट सिमिलर ही होता है।
बात करें कि hypertension की, तो क्या इसकी वजह से भी ये समस्याएं हो सकती हैं?
हाँ, बिल्कुल हो सकती है। यदि हम लोग बात करें तो hypertension से heart failure with normal ejection fraction या heart failure with reduced ejection fraction दोनों हो सकती है। यदि हम लोग बात करते हैं hypertension, hypertension heart attack का या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ का एक बहुत कॉमन कारण है। इसके वजह से हार्ट अटैक होता है और हार्ट अटैक के बाद हार्ट फेलियर होता है। तो डेफिनेट रूप से ब्लड प्रेशर का बढ़ना या शुगर का अनकंट्रोल रहना हार्ट फेलियर के लिए जिम्मेवार है।